नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, देखिए आज हम बात करेंगे पशुपालन प्रबंधन के क्वेश्चन आंसर के बारे में। और आज के अपने टॉपिक रहने वाले हैं सींगरोदन, बधियाकरण एवं वीनिंग, जानवरों एवं पोल्ट्री में विभिन्न कार्यों की उचित उम्र। तो इन टॉपिक से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन आंसर बनते हैं उन सभी को इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो देखिए इसमें पहला क्वेश्चन है, गाय में हीट का पता लगाने के लिए सबसे अच्छा समय होता है। तो कौन सा समय होता है बताइए? वो होता है अर्ली मॉर्निंग, यानी कि जल्दी सुबह, ठीक है। देखिए दूसरा क्वेश्चन है, कुत्ते में डॉकिंग की सही उम्र है। तो सबसे पहले तो आप ये समझिए कि डॉकिंग का मतलब क्या होता है। देखिए डॉकिंग का मतलब होता है कुत्ते को सुंदर दिखाने के लिए उसकी पूंछ को काटना। यह कॉस्मेटिक सर्जरी का उदाहरण है, ठीक है। और इसकी जो सही उम्र होती है वो कितनी होती है? तीन से पाँच दिन। देखिए तीसरा क्वेश्चन है, वीर्य एकत्रण के लिए सांड को किस उम्र पर ट्रेनिंग देना शुरू करते हैं? देखिए भाई, जब भी सीमन कलेक्शन करते हैं ना, तो सीमन कलेक्शन करने से पहले सांड को क्या ट्रेनिंग दी जाती है, ट्रेनिंग दी जाती है। और वो ट्रेनिंग देते हैं, वो देते हैं अठारह माह की उम्र पर। और सीमन कलेक्शन चालू करते हैं चौबीस माह की उम्र पर, ठीक है। तो देखिए सांड में किस उम्र पर सीमन कलेक्शन शुरू करते हैं, तो वो करते हैं चौबीस माह की उम्र पर, ठीक है। देखिए अगला क्वेश्चन है, मुर्गे में डबिंग की उचित उम्र है। तो सबसे पहले आप यह समझिए कि डबिंग क्या होता है। देखिए मुर्गे के सिर के ऊपर जो कलंगी पाई जाती है, जो कोम्ब पाई जाती है, उस कोम्ब को हटाना क्या कहलाता है? डबिंग कहलाता है। और उसको कब हटाते हैं? एक दिन की उम्र पर हटाते हैं, ठीक है। देखिए छठवां क्वेश्चन है, बधियाकरण करने के लिए उपयुक्त मौसम है। तो बधियाकरण करने के लिए उपयुक्त मौसम कौन सा होगा बताओ? सर्दी, गर्मी, बरसात या कोई भी नहीं? नहीं, कोई ना कोई तो होगा। तो सबसे अच्छा जो मौसम होता है ना, वो कौन सा होता है? सर्दियों का मौसम होता है, ठीक है। और बधियाकरण के लिए कौन सा मौसम खराब होता है या बधियाकरण किस मौसम में नहीं करना चाहिए? तो बरसात के मौसम में नहीं करना चाहिए। क्यों? क्योंकि बरसात के मौसम में इन्फेक्शन का खतरा रहता है। जैसे बधियाकरण करते समय त्वचा में अगर कोई कट लग जाए तो होता क्या है कि वातावरण में उस टाइम पर नमी रहती है, तो उसकी वजह से संक्रमण का खतरा ज़्यादा रहता है। इसीलिए बरसात के मौसम में बधियाकरण नहीं करना चाहिए। फिर कब करना चाहिए? सर्दियों के मौसम में, ठीक है। देखिए आठवां क्वेश्चन है, बधियाकरण करने की वजह से सांड में कौन सी बीमारी की संभावना बढ़ जाती है? ये तो भाई बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो बताइए कौन सी बीमारी की संभावना बढ़ जाएगी? Scrotal hernia, horn cancer, theileriosis, urolithiasis, बताइए कौन सी बीमारी की संभावना बढ़ेगी? हाँ बिल्कुल सही है, राइट आंसर क्या होगा? यूरोलिथियासिस होगा, ठीक है। देखिए अगला क्वेश्चन है, बधियाकरण करने की वजह से घोड़े में कौन सी बीमारी की संभावना बढ़ जाती है? बात आ रही है किसकी? घोड़े की। और जब बात घोड़े की आती है ना, तो बीमारी की संभावना रहेगी सीरस कोढ़। और जब बात आ जाती है सांड की, तो बीमारी कौन सी रहेगी? यूरोलिथियासिस। बस इसी चीज़ का ध्यान रखना है, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। देखिए दसवां क्वेश्चन है, इलास्ट्रेटर उपकरण किस काम में लेते हैं? देखो पिछली वीडियो अगर आपने देखी होगी ना तो हमने बात की थी कि बधियाकरण के लिए कौन कौन से उपकरण काम में लेते हैं। एक तो इलास्ट्रेटर काम में लेते हैं, एक इमास्कुलेटर काम में लेते हैं और एक बॉडी जो कास्ट्रेटर काम में लेते हैं। तो इलास्ट्रेटर उपकरण किस काम आता है? बधियाकरण के काम आता है, ठीक है। देखिए अपना ग्यारहवां क्वेश्चन है, मादा में बधियाकरण को कहते हैं। मादा में बधियाकरण को क्या कहते हैं भाई? स्पेइंग बोलते हैं, और क्या बोलते हैं? ओवेरियो स्ट्रेप्टोटोमी बोलते हैं, ओवेरियो स्ट्रेप्टोटोमी बोलते हैं। और ऑप्शन है अपना सी, दोनों ए और बी। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? सी होगा, ठीक है, सी होगा, ये डी नहीं होगा, क्योंकि ए को भी बोलते हैं हम और बी को भी बोलते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है, गोवंश में नर जिसका मांस उत्पादन के लिए बधियाकरण किया गया है उसको क्या बोलते हैं? स्टीर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? स्टीर बोलते हैं। और बोझा ढोने के लिए जब बधियाकरण करते हैं उसको क्या बोलते हैं? उसको ब्लॉक बोलते हैं भैया, ठीक है। देखिए तेरहवां क्वेश्चन है, गोवंश में नर जिसका बोझा ढोने के लिए बधियाकरण किया गया है क्या बोलेंगे उसको? ब्लॉक बोलेंगे, यानी कि बुल को क्या कर दिया? लॉक कर दिया। क्यों? बोझा ढोने के लिए। देखिए अगला क्वेश्चन है, सींग रोधन का उपयुक्त समय होता है। सींग रोधन का उपयुक्त समय कितना होता है बताइए? तीन से दस दिन की उम्र पर। क्या करते हैं? डीबडिंग करते हैं। पंद्रहवां क्वेश्चन है कि सींग रोधन में कौन सा रसायन काम में लेते हैं? तो कौन सा रसायन काम में लेंगे? एक तो एन ए ओ एच और के ओ एच, ठीक है, कॉपर सल्फेट नहीं लेते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा डी। देखिए अगला क्वेश्चन है, इलेक्ट्रिकल डीहॉर्नर में सींग रोधन करते समय तापमान समय होना चाहिए, कितना होना चाहिए? एक हज़ार डिग्री फ़ारेनहाइट दस सेकंड के लिए, यही सही है, ठीक है। देखिए सत्रहवां क्वेश्चन है, रक्त विहीन विधि है किसकी? बधियाकरण की। तो देखो बॉडी जो कास्ट्रेटर के द्वारा, रबड़ के छल्ले द्वारा, चीरा लगाकर वृषणों को बाहर निकालना। देखो जब चीरा लगाकर वृषणों को बाहर निकालेंगे तो ब्लड निकलेगा, तो ये तो हो नहीं सकता, ये है, ये है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा, ठीक है। देखिए अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कथन बधियाकरण के बारे में असत्य है? भैया देखो, या बधियाकरण के बारे में तो देख लेंगे, पहले इस बात पर ध्यान दो कि देखो वैकेंसी आ चुकी है और पेपर का समय भी निर्धारित कर दिया है, तो भैया तैयारी कीजिए, ठीक है। ऑनलाइन ऑफलाइन जैसे भी आपकी व्यवस्था बैठ रही है उस हिसाब से आप तैयारी कीजिए, ऐसा मौका दोबारा नहीं मिलने वाला है, ठीक है। तो इस चीज़ पर ध्यान देना है। इन बधियाकरण को तो हम देख लेंगे। बधियाकरण के बारे में असत्य कथन, देखो इससे शरीर का वजन बढ़ता है, बिल्कुल सही है। बधियाकरण से शुक्रजनन बंद हो जाता है, उसी को तो बधियाकरण कहते हैं, बिल्कुल सही है। बछड़े में एक वर्ष की उम्र में बधियाकरण करते हैं, सही है। सुअर में छः सप्ताह की उम्र में करते हैं, यह गलत है, नहीं, ठीक है। राइट आंसर डी हो जाएगा।
देखिए उन्नीसवां क्वेश्चन है, दूध छुड़ाने के लिए बछड़े को गाय से अलग करना क्या कहलाता है? दूध छुड़ाने के लिए बछड़े को गाय से अलग करना, यानी कि इस पाप को करना क्या कहलाता है? वीनिंग कहलाता है, ठीक है, वीनिंग बोलते हैं इसको। अब देखो बछड़े में वीनिंग की उम्र होती है कितनी होती है? नब्बे दिन, यानी कि तीन महीने के बाद क्या करते हैं, बछड़े को माँ से अलग कर देते हैं और उसको क्या बोलते हैं? वीनिंग बोलते हैं। समझ में आ रहा है ना? कोई बात नहीं। देखो सुअर में वीनिंग की उम्र होती है कितनी होती है? सुअर में जो वीनिंग की उम्र होती है वो होती है आठ सप्ताह, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, बधियाकृत सुअर कहलाता है, क्या बोलते हैं उसको? हॉग बोलते हैं। और क्या बोलते हैं? स्टॉक बोलते हैं। और क्या बोलते हैं? बेरो बोलते हैं, ठीक है। आप तो हॉग ध्यान रख लेना, वो ऑप्शन के ऊपर डिपेंड करता है क्या आ रहा है। देखिए अगला क्वेश्चन है कि बछड़े में बधियाकरण की उचित उम्र बताओ कितनी होती है? हाँ बिल्कुल सही है, कितनी होती है? एक वर्ष, ठीक है। एक वर्ष के भीतर अंतराल में हम क्या कर सकते हैं? बधियाकरण कर सकते हैं। करने को तो कभी कर दो, है ना। निम्न में से रक्तविहीन बधियाकरण किस विधि को कहते हैं? रक्तविहीन जिसमें ब्लड का लॉस नहीं होता है तो वो हो जाएगी बंद विधि, है ना। चौबीस में का आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। देखिए पच्चीसवां क्वेश्चन है अपना कि मातृत्व के गुण के लिए जिम्मेदार हार्मोन प्रोलैक्टिन कौन सा है? प्रोलैक्टिन कहाँ से स्रावित होता है? पीयूष ग्रंथि के अग्रभाग से, यानी कि एंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड से। अगला क्वेश्चन है, सुअर में बधियाकरण की उम्र होती है कितनी होती है भाई? हाँ एक सप्ताह होती है, ठीक है। सत्ताईसवां क्वेश्चन है, बधियाकरण किए हुए घोड़े को क्या बोलते हैं? बेडर बोलते हैं या स्टीर बोलते हैं या हॉग बोलते हैं या गेल्ड बोलते हैं? हाँ गेल्ड बोलते हैं। क्या बोलते हैं? गेल्ड या गेल्डिंग बोलते हैं, ठीक है। देखिए अट्ठाईसवां क्वेश्चन है कि बधियाकरण करते समय रबर के छल्ले को पहनाने के लिए उपयुक्त उपकरण है। तो रबर का छल्ला, रबड़ का छल्ला किस उपकरण के द्वारा पहनाएंगे? इलास्ट्रेटर के द्वारा। किसके द्वारा? इलास्ट्रेटर के द्वारा। और वृषणों को चीर कर बाहर निकालेंगे इमास्कुलेटर के द्वारा, ठीक है। देखिए अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से किसमें बधियाकरण नहीं किया गया है? देखो किसमें नहीं किया गया है, निम्न में से किसमें बधियाकरण नहीं किया गया है? तो देखो स्टीर किसको बोलते हैं? यानी कि बोले जिसका बधियाकरण मांस उत्पादन के लिए किया गया हो। गेल्ड किसको बोलते हैं? बधियाकृत घोड़े को बोलते हैं। कैपोन बधियाकृत मुर्गा। तो देखो भैया जो टीजर बुल होता है ना, टीजर बुल को हम बधियाकरण नहीं बोल सकते, क्योंकि टीजर बुल में क्या करते हैं हम? बेसेक्टोमी करते हैं। क्या करते हैं? बेसेक्टोमी, यानी कि जो बास डिफरेंस होती है ना, उस बास डिफरेंस को काट कर बांध देते हैं, ठीक है ना। बास डिफरेंस को काट कर क्या कर देते हैं? बांध देते हैं, उसको बोलते हैं बेसेक्टोमाइज नर या नसबंदी बोलते हैं, ठीक है। बधियाकरण नहीं करते हैं इसमें। और टीजर बुल को कहाँ काम में लेते हैं? हीट का पता लगाने के लिए।
देखो भैया अगला क्वेश्चन है, जीवाणु संक्रमण यानी कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण, बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण बधियाकृत जानवर की स्पर्मेटिक कॉर्ड में क्रोनिक सूजन आना क्या कहलाता है, बताइए। बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये तो। जीवाणु संक्रमण के कारण बधियाकृत जानवर की स्पर्मेटिक कॉर्ड में क्रोनिक सूजन आना क्या कहलाता है, क्या कहलाता है? पहले भी बात कर चुके हैं हम। ये संबंधित किससे? घोड़े से संबंधित है, उसको बोलते हैं सीरस कोड। क्या बोलते हैं? सीरस कोड बोलते हैं, ठीक है। देखिए इकतीसवां क्वेश्चन, निम्न में से निम्न में से किसमें मातृ प्रवृत्ति ज़्यादा मजबूत होने के कारण दूध छुड़ाना कभी-कभी कठिन हो जाता है? तो देखो ये तो आप सब जानते होंगे, एक तो देसी गाय और एक भैंस, इनमें दूध छुड़ाना या बछड़े को माँ से अलग करना ज़्यादा कठिन होता है, ठीक है। तो आंसर क्या जाएगा इसका बताओ, आंसर क्या जाएगा? अरे आंसर क्या होगा इसका? आंसर होगा देसी गाय और भैंस, ठीक है, ये दोनों होती हैं, तो आंसर में यही आएगा भैया। नहीं थोड़ा सोच समझ के जवाब दिया करो पाजी। देखिए बत्तीसवां क्वेश्चन है, मजबूत मातृ प्रवृत्ति वाले जानवरों में वीनिंग करने से कौन सी समस्या उत्पन्न हो जाती है? मजबूत मातृ प्रवृत्ति का मतलब होता है मातृत्व गुण, और मातृत्व गुण के लिए कौन सा हार्मोन जिम्मेदार होता है? प्रोलैक्टिन जिम्मेदार होता है, ठीक है। तो वीनिंग करने से कौन सी समस्या उत्पन्न हो सकती है? देखो दुग्ध उत्पादन में गिरावट आएगी, सौ परसेंट आएगी, जल्दी दूध सूखना बिल्कुल संभव है, स्वभाव संबंधी समस्याएं बिल्कुल संभव है, ठीक है। अरे यार बच्चे को माँ से अलग करेंगे तो ये समस्या तो आनी ही आनी है, ठीक है। तो और आंसर क्या आएगा? उपरोक्त सभी, ठीक है। तो बत्तीस में का आंसर क्या है? डी। चलो बत्तीसवां आ गया तो तैंतीसवां भी आएगा। देखिए बछड़े में बधियाकरण करते समय वोडिजो कास्ट्रेटर को स्पर्मेटिक कॉर्ड पर वृषणों से कितने सेंटीमीटर ऊपर दबाते हैं? तीन से पाँच, तीन से पाँच सेंटीमीटर ऊपर से दबाते हैं। और कितनी बार दबाते हैं? दो बार दबाते हैं भैया, एक बार पे भरोसा नहीं करना चाहिए, दो बार दबाते हैं, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। देखिए अपना चौंतीसवां और लास्ट क्वेश्चन है, सामान्यतः एक स्पर्मेटिक कॉर्ड को बोडीजो कास्ट्रेटर के द्वारा कितनी बार दबाते हैं? कितनी बार दबाते हैं? दो बार, ठीक है। तो दोस्तों ये अपने जितने भी क्वेश्चन आंसर थे ये यहीं पर कंप्लीट होते हैं, ठीक है। वीडियो को पूरा देखा उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और भाई मैं तो यही कहूँगा अपनी तैयारी को बेस्ट बनाओ, तैयारी कीजिए, ये लास्ट मौका है, उसके बाद वैकेंसी बहुत लेट आएंगी, ठीक है। तो देखिए रिस्क नहीं लेने का, पढ़ाई का मामला है, पढ़ाई के मामले में कॉम्प्रोमाइज़ बिल्कुल नहीं करना, जितना हो सके उतना तैयारी कीजिए। धन्यवाद।